हेलो डियर स्टूडेंट्स, अब हम स्टार्ट कर रहे हैं टर्म टू का सिलेबस cbse के एक्सरसाइज थर्ड 3.1। साथ साथ आपको इसके फॉर्मूले बताते जाएँगे, ठीक है। बिल्कुल इजी सा चैप्टर है। Find the radian measurement corresponding to the following degree measurement. ये आपके पहले भी आ चुका है नाइन्थ क्लास में भी। रेडियन डिग्री मेजरमेंट को रेडियन मेजरमेंट में चेंज करें तो कैसे चेंज करते हैं, इसका एक येलो कलर में मैं सारे फॉर्मूले लिखूंगा। रेडियन मेजरमेंट का जो फॉर्मूला होता है स्टूडेंट, वो होता है pi by one eighty multiply degree measurement. तो ये फॉर्मूला आप याद रखेंगे इस क्वेश्चन के लिए, ठीक है। किसी को भी रेडियन में चेंज करना हो तो उसका जो फॉर्मूला होता है वो pi by one eighty into क्या होता है, डिग्री मेजरमेंट। तो जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है इसका, 25 डिग्री को अपने को चेंज करना है, 25 डिग्री को अपने को कन्वर्ट करना है किसमें, डिग्री मेजरमेंट में, सॉरी रेडियन मेजरमेंट में। तो रेडियन मेजरमेंट का फॉर्मूला आएगा pi by one eighty multiply degree measurement जो दे रखा है, जैसे 25 दे रखा है तो यहाँ पुट कर देंगे, ओके। अब ये आपस में किस टेबल से कट हो रहे हैं वो काट देंगे। 5 के टेबल से कट हो रहे हैं तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री कैरी, फाइव सिक्स जा थर्टी सिक्स। तो इसका जो आंसर आएगा स्टूडेंट वो आ जाएगा five pi by thirty six, ठीक है। इस तरीके से अपने को सारों को किस में कन्वर्ट करना है, रेडियन मेजरमेंट में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या करके दिखाना है, minus forty seven degree thirty minute. Second question जो है वो है आपके पास minus forty seven degree thirty minute. तो पहले मिनट को डिग्री में कन्वर्ट करेंगे तो इसको अपने ऐसे लिख सकते हैं, minus forty seven degree thirty minute है तो थर्टी बाय सिक्सटी का डिवाइड कर देते हैं तो ये डिग्री में चेंज हो जाएगा, ओके। तो थर्टी से सिक्सटी कट होके वन बाय क्या आ गया, टू। अब ये मिक्स फ्रैक्शन में है, इसको सही करेंगे तो फोर्टी सेवन टू जा ninety four plus one ninety five by two degree, ठीक है। तो अब इसको अपने को कन्वर्ट करना है रेडियन में, तो क्या आएगा देखो, Radian measurement is equal to pi by one eighty into degree measurement. तो डिग्री मेजरमेंट माइनस का है तो माइनस आगे आ जाएगा नाइन्टी फाइव बाय टू। ये फाइव के टेबल से कट हो जाएंगे तो माइनस का pi into ninety five, five के टेबल पे आता है फाइव वन जा फाइव एंड नाइन जा फोर्टी फाइव, नीचे ये आता है थर्टी सिक्स इंटू में टू। तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा माइनस का ninety pi upon seventy two, ठीक है। तो ये इसका आंसर आ जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने करते हैं थर्ड पार्ट इसका 240 डिग्री। तो 240 डिग्री को अपने को कन्वर्ट करना है रेडि-, रेडियन मेजरमेंट में 240 डिग्री। तो रेडियन मेजरमेंट का जो फॉर्मूला होता है स्टूडेंट वो होता है pi by one eighty into degree measurement. तो डिग्री मेजरमेंट अपने को दे रखा है 240, जीरो से जीरो कैंसिल। तो अब टू के टेबल, सिक्स के टेबल से इसको कट करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्स फोर जा twenty four pi by six three जा एटीन। तो ये इसका आंसर आ जाएगा स्टूडेंट। ओके, लास्ट पार्ट है इसका फोर्थ पार्ट। इसका फोर्थ पार्ट देखेंगे अपने क्या दे रखा है फोर्थ पार्ट में अपने को 520 डिग्री। तो 520 डिग्री का अपने को रेडियन मेजरमेंट निकालना है। तो radian measurement is equal to pi by one eighty into five twenty. Zero से जीरो कैंसिल, टू के टेबल से इसको काटेंगे, इसको काटेंगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स और ये आ जाएगा नाइन, ठीक है। तो बस इतना ही कटेगा, इसलिए इसका जो आंसर आएगा स्टूडेंट वो क्या आएगा twenty six pi by nine. Okay, तो ये चार क्वेश्चन थे, सारों को अपने को रेडियन मेजरमेंट में करके बताना था। तो बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन था, ठीक है। इस तरीके से आप इनको याद रखेंगे, pi by one eighty into degree measurement, ये फॉर्मूला इस पूरी एक्स क्वेश्चन में आपके काम आएगा इस फर्स्ट क्वेश्चन में, ठीक है। ध्यान रखना रेडियन मेजरमेंट। और जब डिग्री मेजरमेंट करेंगे वो इसका नेक्स्ट पार्ट है, उसमें फॉर्मूला कन्वर्ट हो जाएगा, 180 ऊपर आ जाएगा, पाई नीचे आ जाएगा, यानी क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। ओके, इजी सा, इजी सा क्वेश्चन है। Okay, thank you.